हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा, जो एकदम नए होंगे वो भी vocab बड़ी आसानी से सीख सकते हैं। ठीक है, इसमें हम नया करते क्या है, तो इसमें हम नया करते हैं Mnemonics टेक्निक्स का यूज करके आपको चीज़ें बताता हूँ। ठीक है, पिक्चर टेक्निक का भी यूज करता हूँ और बहुत सारे ओ डब्ल्यू एस या इडियम एंड फ्रेजेज होते हैं जिनको किसी इंसिडेंट या स्टोरी के फॉर्म में आपको चीज़ें लर्न करवा देता हूँ, ताकि जब आप exam देने जाओ, जब आप क्वेश्चन देखो वहाँ पे vocab के, तो आपके दिमाग में चीज़ स्ट्राइक कर देनी चाहिए कि सर ने इस Mnemonic से इसका ये वन वर्ड बताया था, ये इसके सिनोनिम्स, ये Antonyms बताया था, ठीक है, या फिर सर ने ये पिक्चर बताया था उसमें ऐसा डिपिक्ट हो रहा था तो इसका ये आंसर होगा। तो आपको सारी चीज़ें क्लियर रहेगी माइंड में और आप बड़ी ही आसानी से क्वेश्चन को टैकल कर लोगे और सही कर लोगे। ठीक है, तो आपके नंबर कंफर्म हो जाएंगे। ठीक है, तो डेली तो हम डिस्कस करते हैं vocab, लेकिन इसकी प्रैक्टिस भी जरूरी है। तो साथ के साथ मैं प्रीवियस के क्वेश्चन के vocab भी आपको करवाता हूँ, वो भी रिसेंट exam के, ताकि आपके अपकमिंग exam के लिए बहुत ही बेनिफिशियल हो। ठीक है, साथ ही साथ आपके क्लास में साथ में ही प्रीवियस ईयर के भी vocab के क्वेश्चन डिस्कस हो जाते हैं। ठीक है, तो अभी तक हमारी सक्सेसफुली 36 क्लास हो चुकी है, आप यूं बोल सकते हो 36 एपिसोड हो चुके हैं। आज हमारा एपिसोड नंबर 37, ठीक है, या कह सकते हो कि क्लास 37। हमारी क्लास डेली 5 पी एम होती है, मंडे टू फ्राइडे। ठीक है, और सैटरडे या संडे में मैं स्पेशल क्लास लाता हूँ, जो आप डिमांड करते हो, कमेंट करके बताते हो कि मुझे इन पे दिक्कत है, तो मैं वो क्लास लाता हूँ। ठीक है, तो सिर्फ vocab ही english में इंपॉर्टेंट नहीं है, english grammar भी इंपॉर्टेंट है, उसके रूल्स भी इंपॉर्टेंट है। तो मैं अपने क्लास में उसको भी डिस्कस करता हूँ, एक स्पेशल सेक्शन होता है हमारे क्लास के बीच में। ठीक है, तो आपको शुरू से लास्ट तक बने रहना पड़ेगा हमारे क्लास के साथ। ठीक है, अगर आप नए हैं तो आपको पता चलेगा कि कैसे हम सारी चीजें डिस्कस कर लेते हैं एक ही क्लास में बहुत कम समय में। ठीक है, अगर आप पहले से जुड़े होंगे तो आपको पहले से पता होगा चीजें कि क्या नहीं होती है। ठीक है, तो चलिए अपने क्लास को शुरू करते हैं और जानते हैं कि आज क्या-क्या है क्लास में। ठीक है, तो जैसा कि आपको पता है कि मैं डेली क्लास क्लास में एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूं, जिसको आपको आंसर करने पड़ते हैं कमेंट बॉक्स में वीडियो एंड होने के बाद। ठीक है, और सेम डे करने पड़ते हैं 5:30 पी एम से लेके 10 पी एम तक। तो मैं आपके कमेंट इंक्लूड कर पाता हूँ अपने नेक्स्ट क्लास में। अगर नहीं कर पाते हो आप उसके बाद करते हो तो सॉरी मैं नहीं कर पाता हूँ, लेकिन मैं आपके कमेंट का आंसर जरूर देता हूँ, जो भी डाउट होता है मैं क्लियर कर देता हूँ। ठीक है, तो लास्ट क्लास का आंसर दिया है मधुलिका पाटिल ने। ठीक है, दिया तो बहुत लोगों ने, पर इन्होंने उस टाइम फ्रेम में दिया है तो मैंने इनका कमेंट इंक्लूड किया है। ठीक है, इन्होंने सही सही आंसर किया है। ठीक है, मैं इस वर्ड को आगे डिस्कस करूंगा, मैं वो वर्ड अगले दिन जरूर डिस्कस करता हूँ अपने क्लास में। ठीक है, तो चिंता मत करना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आज का पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का पहला वर्ड है कॉन्कोटेड। कॉन्कोटेड मतलब क्या होता है, मनगढ़ंत। ठीक है, ड्यूबियस, फिक्सियस, मेड अप, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। ठीक है, अगर आप कोई भी चीज को कोट कर दे रहे हो, ठीक है, कॉन्कोटेड से याद रख लो कोट करना। ठीक है, किसी के ऊपर कोट डाल रहे हो मतलब क्या कर रहे हो आप, चीजों को फिक्सियस बना रहे हो, मनगढ़ंत बना रहे हो। ठीक है, तो वही होता है कॉन्कोटेड मतलब मनगढ़ंत।
ठीक है, ड्यूबियस जिस पे आपको शक हो कि नहीं नहीं ये चीज़ तो सही नहीं हो सकती, ये इमेजिनरी चीज़ है, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं कॉन्कोटेड, ठीक है। अब किसी कोई अफवाह फैला दे कि इन दोनों का अफेयर चल रहा है तो क्या होगा, मनगढ़ंत कहानी, ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है, तो आप ऐसे याद रखना, ठीक है, भले ही ये पिक पुरानी है पर आप याद कर लेना, ठीक है। आ, ऐसे देख पा रहे होंगे यहाँ पे इस पिक्चर में कि ये एक सेफ है, ठीक है, इसने गलती कर दी, ठीक है, बहुत सारा इंग्रेडिएंट कुछ भी कुछ भी डाल दिया, तो अब ये क्या करेगा, खुद से बचने के लिए एक मनगढ़ंत कहानी बताएगा, ठीक है, एक फिक्शियस स्टोरी बताएगा कि नहीं ये वहाँ का डिश है, ये उस कंट्री का डिश है जहाँ आपने कभी विजिट नहीं किया, तो यही होता है कंकोटेड मतलब मनगढ़ंत, ठीक है। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा ट्रुथ, जो सच है वो बताना, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कंकरेंस। कंकरेंस मतलब क्या होता है, सहमति, ठीक है, एग्रीमेंट, हार्मोनी, ठीक है, ये सब मैं करवा रखा हूँ, एग्रीमेंट, हार्मोनी, कंकरेंस इसके सिनोनिम्स होते हैं, ठीक है। तो मतलब क्या होता है, सहमति दिखाना, ठीक है। और आप कोई बिजनेस वर्क पे जाओ तो आपके बीच में एग्रीमेंट होगा तभी आप आगे बढ़ोगे, अपने बिजनेस से डील आउट करोगे, उनसे पैसा फाइनेंस करवाओगे, जब तक एग्रीमेंट न हो आप नहीं करवा सकते हो, ठीक है। तो आप चीजें ऐसे याद रखना। अगर आपके बीच में एग्रीमेंट नहीं हो, सहमति नहीं हो, तो क्या हो जाएगा, कंफ्लिक्ट अराइज हो जाएगा, ठीक है। कंफ्लिक्ट मतलब क्या होता है, टकराव, और यही इसका क्या है, Antonyms है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कंडेम्न। कंडेम्न मतलब क्या होता है, निंदा करना, किसी भी चीज को। आ, ऐसा आप कह रहे हो कि देखो देखो कौन कौन वो डेमन, ठीक है, डेमन से याद कर लो कि कौन कौन वो डेमन है। तो डेमन होता है क्या, शैतान, राक्षस। तो आप क्या करेंगे, उसकी निंदा ही करेंगे, उसके कार्य की क्या करेंगे, निंदा करेंगे। तो आप ऐसे कह रहे हो, ऐसे याद रख लो चीजों को कि कौन वो डेमन, तो क्या करोगे आप, उसकी निंदा करोगे, ठीक है। उसको क्या करोगे, क्रिटिसाइज, पनिश, डिऑन्स, कास्टिगेट, डिप्लोर, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। अगर आपको डेमन दिखे, कौन वो डेमन है, तो क्या करते हो आप, उसको पनिश करते हो, ठीक है, उसको क्रिटिसाइज करते हो, क्या करते हो, निंदा करते हो, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे सब लोग इसके ऊपर उंगली उठा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, ठीक है, इसको कंडेम्न कर रहे हैं, इसके बातों की निंदा कर रहे हैं, इसने कुछ ऐसी हरकत की होगी जिसको ये लोग निंदा कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका Antonyms क्या हो जाएगा, प्रेज। आपकी अगर प्रशंसा हो, ठीक है, आपकी निंदा ना हो, तो वही हो जाएगा इसका Antonyms प्रेज, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा नेक्स्ट वर्ड है कंडेसेंडिंग, ठीक है। कंडेसेंडिंग, कंडेसेंडिंग मतलब क्या होता है, प्रोत्साहन ढंग से, ठीक है। तो ये निगेटिव प्रोत्साहक नहीं होता है, ठीक है। कंडिसेंडिंग है मतलब क्या होता है कि पैट्रोनाइजिंग इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, सुपीरियर, हॉटी। क्या होता है कि आप किसी अन्य व्यक्ति को अपने से छोटा मानते हो, उसको प्रोत्साहन करते हो इस वे में कि आप उसको ऐसे फील करवा दो कि वो आपसे बहुत छोटा है, ठीक है, आपसे कम बुद्धिमान है, आपसे कम अनुभवी है, आप उस पर कृपा कर रहे हो, ठीक है, आप उसकी मदद करें कि उस पर एहसान कर रहे हो, तो वही होता है कंडिसेंडिंग, ठीक है। डिसेंडिंग यहाँ पे देख पा रहे हो, डिसेंडिंग मतलब आप कोई भी चीज को कम कर रहे हो, ठीक है। तो प्रोत्साहित तो कर रहे हो लेकिन ऐसे वे में कर रहे हो प्रोत्साहित कि उसको ऐसा फील होगा कि आप उसको क्रिटिसाइज कर रहे हो, ठीक है।
उसको कम आंक रहे हो, ठीक है। तो अपने आप को क्या समझ रहे हो, सुपीरियर समझ रहे हो, ठीक है। तो इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो क्या हो जाएगा, रिस्पेक्टफुल। आप सभी के साथ आदर के साथ व्यवहार कर रहे हो, सबको मान रहे हो एक जैसा, तो क्या कर रहे हो आप, उसके रिस्पेक्ट कर रहे हो, तो यही इसका एंटोनिम्स हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कॉन्डोन। कॉन्डोन मतलब क्या होता है, ध्यान न देना, ठीक है। आपने ऐसा काम किया कि लोग क्या करें, आप पे ध्यान ना दें, ठीक है। कॉन्डोन डन, ठीक है। कॉन्डोन को ऐसे याद हो डन। आपने कोई चीज ऐसी कर दी कि आपका लोगों को आपके ऊपर ध्यान न गया, ठीक है, आपको लोगों ने ओवरलुक कर दिया, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे ओवरलुक, फॉरगिव, टॉलरेट, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है कि आप ध्यान नहीं दे रहे हो तो क्या हो रहा है, आप किसी ने सिली मिस्टेक कर दी, आप उसको ध्यान नहीं दे रहे हो तो क्या कर रहे हो, उसको फॉरगिव कर रहे हो, या फिर आप क्या करो उसको टॉलरेट करो। कोई आपको इरिटेट कर रहा है लेकिन आप उसको ध्यान ही नहीं दे रहे हो तो क्या कर रहे हो आप, टॉलरेट कर रहे हो, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे कि अगर माँ रूठ जाती है, नाराज हो जाती है बच्चों से, तो क्या करती है, ओवरलुक करती है, ठीक है। आप कुछ भी कहो वो ध्यान ही नहीं देती, आपकी बातों को अनसुना कर देती है, ठीक है। तो वही हो जाएगा कॉन्डोन। आपने ऐसा कुछ कर दिया कि मम्मी आपसे नाराज हो गई, ठीक है, आपकी बातों पे ध्यान नहीं दे रही है। एंटोनिम्स हो जाएगा पनिश, कंडेम, ठीक है, सेंसर। आपको क्या हो रहा है कि आप अगर आपको सजा मिल रही है तो क्या हो गया कि आपकी बातों पे ध्यान दे दिया जा रहा है, तो ये इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। कंडेम ने आपको डांट पड़ गई, डांट फटकार पड़ गई, क्यों, क्योंकि आपने कुछ ऐसा कर दिया, तो ये भी इसका एंटोनिम होगा। सेंसर है, कोई भी चीज आपको छुपाना पड़ रहा है, क्यों, क्योंकि आपने कुछ अच्छा नहीं किया है, ठीक है, लोग उस पर ध्यान देंगे इसलिए आप उसको छुपा रहे हो क्योंकि वो चीज बुरी, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि हमारा ओ ओ डब्ल्यू एस का सेशन होता है, ठीक है। तो आज का पहला जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है वो क्या है, बर्गलर। बर्गलर कौन होता है, सेंध मार, ठीक है, जो सेंध मारता है। A person who enters a building illegally in order to steal, ठीक है, जो कि लीगल वे में ना घुसे, ठीक है, इलीगल वे में आपके बिल्डिंग में घुस जाता है और आपके सामान को चुरा लेता है, उसी को बोलते हैं सेंधमार, बर्गलर, ठीक है, जो सेंधमारी करते हैं। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बोरो। यही मैंने कल होमवर्क दिया था, क्या दिया था कि hole excavated by an animal as dwelling, ठीक है, तो उसको बोलते हैं बोरो बिल, ठीक है। जो छोटे छोटे एनिमल्स होते हैं, खरगोश को देखा होगा आपने, रैबिट को, तो वो क्या करते हैं, जमीन में गड्ढा खोद देते हैं, एक गहरा गड्ढा खोद देते हैं, उसी में रहते हैं, तो वही होता है बिल, ठीक है, उसी को बोलते हैं बोरो, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। आप क्यूट रैबिट को याद रखना कि वो कहाँ रहते हैं, तो बोरो में, उनका हाउस ही होता है बिल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट जो ओ डब्ल्यू एस है वो है बायर। बायर क्या होता है? गौशाला, ठीक है। Place where cows are sheltered, ऐसी जगह जहाँ पे गाय को रखा जाए उसको क्या बोलते हैं? बायर, ठीक है, गौशाला, ठीक है। आप सभी लोगों ने गौशाला देखा ही होगा, ठीक है, तो आपको चीजें क्लियर होगी, बहुत ही इजी ओ डब्ल्यू एस है। चलिए तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, आपको क्लियर हो गई होगी चीजें, तो नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है कैकोफोनी। कैकोफोनी मतलब क्या होता है? कोलाहल, ठीक है। अगर क्या हो कि बहुत सारे लोग हो, सबका फोन एक साथ बज जाए, फोनिंग जो शब्द है, फोन, ये साउंड के लिए यूज होता है, ठीक है। अगर ऐसा आप समझो कि कैकोफोनी, आप बोलो कि किसका किसका फोन बज रहा है, एक साथ बहुत लोगों का फोन बज रहा है, तो क्या हो जाएगा, वहां पे शोरगुल मच जाएगा, कोलाहल हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है कैकोफोनी। हार्श और discordant sound, loud confusing disagreeable sound, ऐसा साउंड जो आप एग्रीबल नहीं हो, जिसको आप पसंद ना करें, तो लाउड होगा, कंफ्यूजिंग होगा, डिसएग्रीबल साउंड होगा, उसी को बोलेंगे कैकोफोनी, कोलाहल, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। अगर आप भीड़ भाड़ इलाके में जाते हो, ट्रैफिक ज्यादा होती है, तो वहां पे क्या होता है, कोलाहल मच जाता है, हार्श और डिस्कॉर्डेंट साउंड होता है, ठीक है, जो आपको प्लीज नहीं होता, आपके ईयर को प्लीजिंग महसूस नहीं होता है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैलीग्राफर। कैलीग्राफर कौन होता है? सुलेखक, ठीक है, ऐसा पर्सन जो कि स्किल्ड हो पेनमैनशिप में। पेनमैनशिप मतलब क्या है कि calligraphy writing done with special pen और मार्क, ठीक है, एक ऐसा पेन जो कैलीग्राफी के लिए यूज होता है, जो उसमें बहुत ही माहिर हो, स्किल्ड हो जो पर्सन, ठीक है, उन्हीं को बोलेंगे कैलीग्राफर, सुलेखक, ठीक है। जो क्या करे, कैलीग्राफी करते हैं, उन्हीं को बोलते हैं calligrapher, one who do calligraphy, ठीक, और someone who is skilled in penmanship. I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हो। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस के सेशन होते हैं, तो आज का जो पहला ईडियम है वो है बैकअप। बैकअप मतलब क्या होता है? सहारा देना, ठीक है, डिफेंड और सपोर्ट। आपने सुना होगा कि बैकअप बुला लो, बैकअप बुला लो, या आप जब कोई भी तैयारी करते हो तो एक सब्जेक्ट को बैकअप में रखते हो कि अगर हमारा ये अच्छा ना हो तो हम इसका सहारा ले सकते हैं, ठीक है, या कोई बुक बैकअप में रखते हो, नोट्स बैकअप में रखते हो, ठीक है, तो बैकअप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, टू सपोर्ट समवन, ठीक है, डिफेंड और सपोर्ट। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बैड ब्लड, ठीक है, अगर आपका ब्लड ही बैड हो तो क्या होगा, आपके अंदर क्या हो जाएगी, आपसी दुश्मनी हो जाएगी, ठीक है, angry feeling, enmity, ill feeling आएगी, ठीक है। आपका अगर ब्लड में ही बुराई छुपा होगा तो क्या होगा, आप आपस में दुश्मनी कर लोगे लोगों से, ठीक है, आप हमेशा फील करोगे क्या, दुश्मनी वाली फीलिंग रहेगी, हमेशा एंग्री रहोगे, गुस्से में रहोगे, ठीक है, तो angry feeling, enmity, ill feeling, ठीक है। देख पा रहे होंगे इस लड़की को कैसे ये बैड ब्लड है, इसका मुंह, इसका जबड़ा तोड़ दी है, ठीक है, बॉक्सिंग इसी पे सीख रही है, हो सकता है ये इसका पति होगा, कोई बात है इसकी पसंद ना आई होगी तो फिर इसको लग गया अच्छा सा पंच।
ऐसे पिक्चर याद रखना आप तो आपको चीजें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बैड हैट, ठीक है। बैड मतलब बुरा, हैट अगर आपका हैट बुरा हो, ठीक है, तो बुरे चरित्र के लोग, ठीक है। वेस्टर्न कल्चर में माना जाता है कि हैट आपको डिफाइन करता है कि आप कैसे पर्सन हो, ठीक है। और आपकी हैट अच्छी है मतलब क्या है, आप अच्छे चरित्र के व्यक्ति है, लेकिन आपका हैट बुरा है, ठीक है, आपने उसको अच्छे ढंग से नहीं पहना हो या लगता भी बुरा दिखता होगा, तो क्या होगा, आप बुरे चरित्र के लोग होंगे, ठीक है। तो वहीं से आया bad hat, people of bad character और बैड रेपुटेशन, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है बैग एंड बैगेज, मतलब क्या है, बोरिया बिस्तर सारा सामान, ठीक है, विथ ऑल वंस बिलोंगिंग, ठीक है। क्या करते हो आप, कहीं जाते हो तो कहीं शिफ्ट करते हो तो क्या करते हो, अपने सारे बैग को ले लेते हो, बैगेज जो भी होते हैं उनको ले लेते हो, बोरिया बिस्तर समेट लेते हो, ठीक है। वही है बैग एंड बैगेज, मतलब बोरिया बिस्तर और सारा सामान, विथ ऑल वंस बिलोंगिंग्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ball is in your court, ठीक है। अगर बॉल आपके कोर्ट में हो तो क्या होगा कि जिम्मेदारी आपकी बनेगी कि आप बॉल को सर्विस करो या ना करो, ठीक है। अगर आप टेनिस खेलते होगे, अगर आपके कोर्ट में बॉल चली जाएगी तो आपके ऊपर जिम्मेदारी होगी कि आप उसको सर्व करते हो या नहीं करते हो, ठीक है। तो वही है बॉल इन योर कोर्ट, मतलब जिम्मेदार होना, ठीक है। It is up to you to make the next decision और step, to be responsible for further action. आप किसी भी फर्दर एक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं तो आप कह सकते हो कि ball is in your court, आप ही उसी के लिए जिम्मेदार हैं, ठीक है। आई होप आपको चीज क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा है पेंडोरा बॉक्स, ठीक है। जैसा कि अगर आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि जब हम पेंडोरा बॉक्स ओपन करते हैं, जिसको बोलते हैं भानुमति का पिटारा, तो उसमें से क्या निकलता है, ठीक है। अगर आप रेगुलर होंगे तो आपको चीजें पता होगी, अगर आप न्यू हैं तो मैं आपको बता दूं कि जब पेंडोरा बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलता है। तो उसमें से निकलता है क्या, हंड्रेड रूल, किस चीज के, तो english grammar के, ठीक है। जिसका हेल्प कहाँ आता है, तो एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन करने में, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन करने में बहुत ही हेल्प मिलती है, ठीक है। तो हम एक साथ सौ रूल डिस्कस नहीं कर सकते, अगर कर भी दिया तो क्लास लंबी हो जाएगी और आपको चीजें क्लियर नहीं होगी, क्योंकि सारे रूल एक साथ आपको दे दी जाए तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कहाँ पे कौन सा रूल यूज करना था, आप प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे ढंग से, ठीक है। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया कि आपको डेली एक एक रूल क्लास के साथ डिस्कस कर दूं, ताकि आप उस पर बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, ताकि आपका वो रूल क्लियर हो जाए और exam में अपने नंबर श्योर कर लो, ठीक है। तो हमने वर्ब के सारे रूल कर लिए थे, तो आज से हम एडजेक्टिव के रूल करेंगे, ठीक है। तो छत्तीस रूल हमने डिस्कस कर लिए, आज हम सैंतीस रूल डिस्कस करेंगे, थर्टी सेवेंथ रूल, ठीक है। तो थर्टी सेवेंथ रूल कह क्या रहा है, ठीक है।
तो रूल कह रहा है कि adjective of quantity show how much of a thing is, ठीक है, कि एडजेक्टिव होगा क्वांटिटी का, मतलब मात्रा बताएगा कि कितनी मात्रा में चीजें हैं, ठीक है। तो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटीज क्या क्या होती है जो मात्रा बताती है, तो क्या होता है सम, कुछ, much, little, enough, all, no, any, great, half, sufficient, whole, ये सब क्या है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, ठीक है। तो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी कहाँ यूज होते हैं, तो ये यूज होते हैं अनकाउंटेबल नाउन के साथ, ठीक है। हमेशा ये किसके साथ यूज होते हैं, तो अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी कहाँ यूज होते हैं, तो अनकाउंटेबल नाउन के साथ होते हैं। तो आप क्वेश्चन में ध्यान देना कि जहाँ पे आपको अनकाउंटेबल नाउन दिया हो तो वहां पे आप एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी लगाएंगे, ठीक है, नंबर नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो जैसे आपका एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा, एग्जाम्पल देख पा रहे होंगे कि I ate a few rice, ठीक है, फ्यू कह रहा है, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एडजेक्ट यहाँ पे जो राइस है वो क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसके साथ क्या लगना चाहिए, तो अभी बताया एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी यहाँ पे लगनी चाहिए, तो यहाँ पे क्या लगेगा, सम, ठीक है, फ्यू नहीं लगेगा, क्या लगेगा, सम। तो करेक्ट क्या हो जाएगा, आई एट सम राइस, ठीक है, मैंने कुछ चावल खाए, ठीक है। अब आप इसको नहीं कह सकते हो गिनती करके कि एक थे, दो थे, चार थे, पांच थे, ठीक है, अनकाउंटेबल है, तो इसके साथ क्या लगेगा, some, much, little, enough, all, no, any, great, half, ये सब लगते हैं, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। आप इस पर बेस्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना तो आपको और भी चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट आपको पता है कि हमारा क्या होता है, सेशन होता है क्या, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे थर्टींथ दिसंबर के शिफ्ट फर्स्ट की। ट्वेल्थ दिसंबर के हमने चारों शिफ्ट कर ली है, ठीक है। तो ये लास्ट, ये लास्ट डे है exam का, ठीक है, ssc cgl का लास्ट exam था थर्टीन दिसंबर को, ठीक है। तो इसके चारों शिफ्ट की बात करेंगे, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट पे शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे शिफ्ट फर्स्ट की, ठीक है। तो आपको दस सेकेंड मिलेंगे क्वेश्चन को आंसर करने के लिए, ठीक है। आपको सिनोनिम्स बताना है मोरोस का, ठीक है। आपके पास चार ऑप्शन है, एक्साइटेड, जॉकंड, लिबरल, ग्लूमी, ठीक है। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, फटाफट आंसर कीजिएगा, बहुत ही इजी वर्ड है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है मोरोस का सिनोनिम्स क्या होगा, मोरोस मतलब क्या होता है, कोई भी चीज उदास हो, ठीक है, क्या हो, उदास हो। मोरोस से ऐसे याद रखो कि कोई भी चीज मरा मरा सा दिख रहा है तो क्या है, उदास है, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो सलेन, ठीक है, और क्या बोल सकते हो, मेलनकोली भी बोल सकते हो, मेलनकॉली भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप अभी तक गेस कर पा गए होंगे कि इसका जो राइट सिनोनिम्स क्या होगा, तो वो हो जाएगा ग्लूमी, ठीक है। चलिए, एक्साइटेड आपको पता है, एक्साइटेड मतलब क्या होता है, उत्तेजित होना, ठीक है। कोई भी चीज एक्साइट कर देता है तो आप क्या हो जाते हो, एजिटेटेड हो जाते हो, इलेटेड हो जाते हो, ठीक है। तो इलेटेड हो जाएगा इसके सिनोनिम, ठीक है। ये सब मैं करवा रखा हूँ आपको पहले भी, ठीक है। आपको प्रीवियस क्लासेज में मैंने ये चीजें सारी करवा रखी है, तो आपको चीजें क्लियर हो जानी चाहिए थी अभी तक, ठीक है। चलिए मैं फिर से बता दूं क्या क्या हो जाएगा। एजिटेटेड हो जाएगा, ठीक है, जॉकुंड, ठीक है, जॉकुंड से दिख रहा है आपको जॉय, ठीक है, इसमें जॉय दिख रहा है। जॉकुंड मतलब होता ही है क्या, खुश होना, ठीक है, चीयरफुल, ठीक है, आप बोल सकते हो चीयरफुल है, हैप्पी है, जॉली है, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो जॉली, ठीक है, जॉली, चीयरफुल, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है, चीयरफुल, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। बात कर ले लिबरल का, तो लिबरल मतलब आपको पता है क्या होता है, उदार होता है, जेनरस व्यक्ति, ठीक है, जेनरस, बेनोवेलेंट, ये सब मैं आपको करवा चुका हूँ, ठीक है। तो लिबरल का क्या हो जाएगा, उदार, जेनरस, बेनोवेलेंट, ओपन हैंडेड, ठीक है, जिसके हाथ खुले हों, ठीक है, तो क्या होगा, उदार व्यक्ति होगा, अपने हाथ को खुला रखता है, मतलब ओपन हैंडेड है, मतलब कोई भी चीज देने में कंजूसी नहीं करेगा, तो यही हो जाएगा इसका मतलब, ठीक है। चलिए मैं लिख देता हूँ, एक सिनोनिम्स आपको लिख दूँ, क्या हो जाएगा इसका, ओपन हैंडेड, ठीक है। बात कर ले तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, ओपन हैंडेड, ठीक है। जो व्यक्ति जेनरस होगा तो क्या होगा, ओपन हैंडेड होगा, उसका हाथ क्या होगा, हमेशा खुला होगा किसी भी आदमी को दान देने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है इसका फुटाइल का, ठीक है, चार ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। चलिए आपका टाइम अप स्टार्ट होता है। टेरिफाइंग, स्टार्टलिंग, फ्रूटलेस, इनरिचिंग, ठीक है। फटाफट आंसर कीजिएगा। आई होप आप सभी लोग सही सही आंसर कर दिए होंगे अभी तक, और आपका इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा, फुटाइल सर्च आपने पढ़ा होगा कि फुटाइल मतलब क्या होता है, जो भी क्या हो, व्यर्थ हो, ठीक है, फुटाइल हो, व्यर्थ हो, क्या हो, फ्रूटलेस हो। तो इसका जो सही सिनोनिम्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, फ्रूटलेस। आप इसको बोल सकते हो कि वाइड होगा, ठीक है, अगर फ्रूट ही नहीं मिला तो क्या था, वाइड था, खाली था, ठीक है। आपको क्या हुआ, अनप्रॉफिटेबल भी बोल सकते हो कि आपको प्रॉफिट ही नहीं हुआ, ठीक है, अनप्रॉफिटेबल भी बोल सकते हो, ठीक है, तो ये भी इसके सिनोनिम्स ही है, ठीक है। टेरिफाइंग आपको पता है, टेरिफाइंग मतलब क्या होता है, भयानक, ठीक है, ये मैं करवा रखा हूँ, तो आप इसको ड्रेडफुल बोलते हो, डायर बोलते हो, शॉकिंग बोलते हो, ठीक है, आप इसको क्या बोलते हो, ड्रेडफुल, और क्या बोलते हो, डायर, ठीक है, शॉकिंग, कोई भी चीज डायर हो, ठीक है, कोई भी चीज शॉकिंग हो, ठीक है, ड्रेडफुल हो, ठीक है, तो ये सब क्या हो जाएंगे, टेरिफाइंग के सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है, ड्रेडफुल, ठीक है। और बात कर ले स्टार्टलिंग, स्टार्टलिंग मतलब क्या होता है, स्टार्टलिंग मतलब क्या होता है, चमत्कारपूर्ण, ठीक है, कोई भी चीज अगर आपके साथ चमत्कार हो जाए तो आप उसको बोलते हो स्टार्टलिंग, ठीक है। तो चमत्कार को क्या बोल सकते हो आप, मेरेकुलस बोल सकते हो, ठीक है, मिरेकल होता है तो मिरेकुलस बोल सकते हो, ठीक है, मिरेकुलस, ठीक है, कोई भी मिरेकल हो जाए, ठीक है, तो आप बोल सकते हो मिरेकुलस होगा, ठीक है, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे मिरेकुलस, ठीक है। और, और बात कर ले इनरिचिंग का, तो इनरिचिंग मतलब क्या होता है, समृद्ध, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो रिच, एफ्लुएंट, ठीक है, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको क्या बताना है, ईडियम बताना है, इसका मतलब ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, स्टीर क्लियर ऑफ, ठीक है, दस सेकेंड मिलेंगे, चार ऑप्शन है। Show someone how to do a job और activity, be mentally and physically exhausted, be very easy, avoid someone और something because it is dangerous for you, ठीक। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही मतलब बता दिया होगा इस ईडियम का। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, स्टीर क्लियर ऑफ मतलब अवॉइड समवन और something because it is dangerous for you, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है इस ईडियम का मतलब। ईडियम क्या है, बाय लिप्स एंड बाउंड्स, ठीक है, ये मैं आपको करवा रखा हूँ, ठीक है। तो चार ऑप्शन है, slowly and gradually, hurriedly, full of speed and excitement, very quickly. फटाफट आंसर करेंगे। तो चलिए इसके साथ टाइम अप हो चुका है। मैं बता दूं इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, आप सभी को बताया था बाय लिप्स एंड बाउंड क्या हो जाएगा, वेरी क्विकली, जल्दबाजी में जो करता है वही बोलते हैं बाय लिप्स एंड बाउंड्स, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको क्या बताना है, सिनोनिम्स का बताना है आपको, किसका, तो मडी का, ठीक है। फजी, फिल्थी, ब्लड, अनस्पॉइल्ड, ठीक है। फटाफट आंसर करिएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है आज का। आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर किया होगा। तो मडी का जो सही सिनोनिम्स है वो क्या है, फिल्थी, ठीक है। मडी मतलब क्या होता है, कोई भी चीज गंदा हो, ठीक है, तो उसे बोलते हैं मडी, फ्लीटी, डर्टी, मेसी, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो डर्टी, मेसी, क्या बोल सकते हो आप इसको, डर्टी, ठीक है, या फिर क्या है, मेसी है, कोई भी चीज मेस हो गया है, ठीक है, तो क्या हो गया, गंदा ही हो गया, ठीक है, मडी हो गया। फजी आपको पता है, फजी मतलब क्या होता है, धुंधला, फजी जो क्लियर ना हो, ठीक है, अनक्लियर बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। तो ब्लड बोल सकते हो, तो ब्लड इसके यहाँ पे सिनोनिम्स है, ब्लड हो गया, अनक्लियर हो गया, ठीक है, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। चलिए ब्लड का पता है आपको, फजी, अनक्लियर, ठीक है। अनस्वाइल्ड मतलब क्या होता है, साफ सुथरा, ठीक है। अगर आप कोई भी चीज को सॉइल ना लगाओ, मिट्टी में ना लगाओ, तो क्या होगा, वो चीज बहुत ही साफ सुथरा होगी, ठीक है। आप बोल सकते हो क्लियर, क्लीन, ठीक है, कोई भी चीज क्लियर हो, डर्टलेस हो, ठीक है, ये एंटोनिम्स है मडी का, ठीक है, अनस्वाइल्ड। चलिए आपको चीजें क्लियर हो गई होगी तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स ही बताना है विविड का, ठीक है, दस सेकेंड मिलेंगे। इवोकेटिव, मेटाफोरिक, कंटेम्पररी, ब्लड, ठीक है, चार ऑप्शन आपको बताने सही से। तो इसी का टाइम अप हो चुका है, आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो विविड जो होती है वो क्या होता है, विविड मतलब क्या होता है, चमकीला, कोई भी चीज ब्राइट हो, फ्लैशी हो, ठीक है, और क्या हो, इवोकेटिव हो, ठीक है। जो भी चीज अगर इवोकेटिव होता है तो वो क्या होता है, विविड होता है, ब्राइट होता है, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो फ्लैशी बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, फ्लैम्बॉयंट बोल सकते हो, ठीक है। फ्लैम्बॉयंट भी इसके क्या हो जाते हैं, सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। मेटाफोरिक क्या होता है, मेटाफोरिक होता है रूपक, ठीक है, आपने पढ़ा होगा रूपक, किसी भी चीज को रूप फॉर्म में कर देते हैं, किसी भी चीज का सिंबल यूज करते हैं, तो आप इसको बोल सकते हो सिंबॉलिक। आपने सुना होगा ना कि चांद, चांद की से तुलना कर देते हैं, ठीक है, पत्थर से तुलना कर देते हैं, तो वही होता है मेटाफोरिक, ठीक है, रूपक, आप उसको रूप दे देते हो, ठीक है। जैसे बोलते हो ना कि सूर्य की तरह क्रोध करना है, ठीक है, तो सूर्य तो क्रोध करता नहीं, तो ये सब क्या है, रूपक, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो फैंसी फूल, ठीक है, आप कल्पना कर देते हो तो क्या हो जाएगा, फैंसी फूल भी हो जाएगा इसका क्या, सिनोनिम्स, ठीक है। कंटेम्पररी आपको पता है समकालीन, ठीक है, सिंक्रोनस, लिविंग, ठीक है, जो एक ही समय में हो उसी को बोलते हैं समकालीन, कंटेम्पररी। ब्लड का अभी बताया है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट आपको इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए आपको ओ डब्ल्यू एस बताना है, ठीक है।
तो beautiful handwriting that you do with special pen और ब्रश, ठीक है। जो करता है उसका तो मैंने आज बता ही दिया, ठीक है। और इसको कहते क्या है, ठीक है, आपको हिंट मिल ही गया होगा आज के वीडियो से, ठीक है। तो आपको कमेंट करना कब से कब तक, 5:30 पी एम से लेके 10 पी एम तक सेम डे आप कमेंट करते हो तो मैं आपका कमेंट इंक्लूड करता हूँ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, ठीक है, और अपना स्कोर कमेंट में जरूर बताएं, ठीक है, और होमवर्क क्वेश्चन का आंसर भी करें, जरूर से जरूर करें, ठीक है। तो अगर आपको क्लास अच्छा लगा तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab पढ़ना हो एकदम बेसिक लेवल से कम से कम समय में, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।